हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं किराए पर देने वाला Rental House Plan, जिसका एरिया है 10 बाई 45, 450 स्क्वायर फीट। ये 2 BHK house plan है विद फ्रंट एलिवेशन। इसमें हमने पूरे प्लान को एलिवेशन के साथ 3D में बनाकर दिखाया है। तो चलते हैं हम अपने प्लानिंग की तरफ, वो किस तरह से उसको जानने का प्रयास करते हैं। यहाँ आप देख पा रहे हैं हमने एक पोर्च का आपको बना के दिखाया है, जहाँ एक स्कूटी आपको रखी हुई है और यहाँ हमने एक स्टेयरकेस दे रखी जो कि यू शेप में है और फर्स्ट फ्लोर की तरफ जा रही है। यहाँ हम जो है थोड़ा सा दूसरे एंगल से भी इसको देखने का प्रयास करते हैं। दूसरे एंगल से देखने में आपको ये कैसा लगता है उसको देखते हैं। देखिए यहाँ हमने आपको स्टेयरकेस को यू शेप में आपको बना के दिखाया है। यहाँ अगर पोर्च के साइज की अगर हम बात करते हैं तो 9.25 फुट हमने इसकी चौड़ाई दे रखी है और 7.5 फुट हमने इसकी लंबाई दे रखी है। ये 2.5 फीट चौड़ी स्टेयरकेस है जो कि हमें फर्स्ट फ्लोर की तरफ ले जाती है। इसमें टोटल हमारे जो है 18 स्टेप हैं। 18 स्टेप से हम जो है अपने फर्स्ट फ्लोर पर तरफ पहुंच जाते हैं। अब बात करते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट जो कि हमारा है कॉमन टॉयलेट। वो कॉमन टॉयलेट किस तरह से उसको भी देखने का प्रयास करते हैं। चलिए देखिए, ये है हमारा कॉमन टॉयलेट। कॉमन टॉयलेट की जो एंट्री है वो हमने अपने मेन एंट्रेंस के नजदीक ही रखी है। यहाँ आप देख पा रहे हैं ये जो है आपकी 3 फुट की एंट्री है। 3 फुट की एंट्री से आप अपने घर की तरफ एंटर करते हैं। एंटर करने के साथ ही हम जो है अपने राइट हैंड साइड में एक टॉयलेट देख पा रहे हैं जो कि हमारा कॉमन टॉयलेट है, जिसकी एंट्री 2.5 फीट चौड़ी एंट्री है और यहाँ आप टॉयलेट को प्रॉपर तरीके से देख पा रहे हैं। इसके साइज की अगर हम बात करते हैं तो 6 फुट इसकी लंबाई दे रखी है और 5 फुट हमने इसकी लंबाई दे रखी है। उसके बाद बात करते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट जो कि हमारा ड्राइंग कह सकते हैं या हमारा जो है हम बेडरूम कह सकते हैं। ये हमारे बुजुर्गों के लिए हमने इस बेडरूम को बनाया है। जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं, यहाँ हमने एक बेड आपको डाल के दिखाया है और यहाँ एक सेंटर टेबल के साथ हमने एक 3 सीटर सोफा भी यहाँ पर आपको डाल के दिखाया है। इस रूम के साइज की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ हमने 9.25 फुट इसकी चौड़ाई दे रखी है और 9 फुट हमने इसकी लंबाई दे रखी है। यहाँ एक हमने विंडो दे रखी है जिससे कि हम प्रॉपर तरीके से इस एरिया को प्रॉपर तरीके से वेंटिलेट कर सकते हैं। यहाँ हमने एक आपको एक डोर बना के दिखाया जो कि हमें नेक्स्ट आगे की तरफ एंट्री दे रहा है, जो कि हमारा 3.25 फीट चौड़ा डोर है। चलते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट जो कि हमारा किचन एरिया है। वो किचन एरिया किस तरह से उसको भी देखने का प्रयास करते हैं। देखिए ये है हमारा किचन एरिया। फ्लोर पे हमने मार्बल का यूज किया हुआ है और वॉल पे हमने लाइट जो है हमने ग्रीन कलर का यूज किया हुआ है। यहाँ आप देख पा रहे हैं, यहाँ हमने आपको एक किचन बना के दिखाया है जो कि एल शेप में है। यहाँ हमने आपको गैस चूल्हा बना के दिखाया और यहाँ आपको जो है हमने सिंक लगा के दिखाया और ये कॉर्नर में रेड कलर का हमने फ्रिज लगा के दिखाया। इसको दूसरे एंगल से भी आपको दिखाने का प्रयास करता हूँ। देखिए मैंने आपको इसको दूसरे एंगल से भी आपको दिखाने का प्रयास किया है। अगर इस किचन वाले एरिया की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ हमने 9.25 फुट इसकी चौड़ाई दे रखी है और 9 फुट हमने इसकी लंबाई दे रखी है। यहाँ हमने एक छोटा सा मंदिर भी आपको डिजाइन करके दिखाया है, इसको भी मैं थोड़ा सा नजदीक से आपको दिखाने का प्रयास करता हूँ। देखिए ये हमने मंदिर आपको बना के दिखाया जो कि हमारी गणपति जी यहाँ पे अपने विराजमान हमने करके आपको दिखाए हैं। तो ये मंदिर है, इस मंदिर को हम कॉर्नर में आराम से जो है काफी स्पेस है हमारे पास जिससे हम अपने यहाँ पे पूजा कर सकते हैं, किसी प्रकार की हमें प्रॉब्लम होने वाली नहीं है। किचन के अगर वेंटिलेशन की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे हमने आपको 2x2 की एक ओपन डक्ट दे रखी है जिससे हम किचन को प्रॉपर तरीके से वेंटिलेट कर सकते हैं। ये हमारा काफी बड़ा एरिया है, हम मन चाहे तरीके से इसका यूज कर सकते हैं। यहाँ मैं आपसे एक निवेदन करना चाहूंगा, यदि आप मेरे वीडियो को सबसे पहले देखना चाहते हैं तो प्लीज इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब के साथ घंटी वाला बटन भी दबा के रखें, जिससे कि आप मेरे वीडियो को सबसे पहले देख पाएंगे। तो उसके बाद बात करते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट जो कि हमारा है मास्टर बेडरूम। और मास्टर बेडरूम किस तरह से उसको भी देखने का प्रयास करते हैं। चलिए देखिए, ये हमारा मास्टर बेडरूम है। मास्टर बेडरूम की एंट्री जो हमने किचन वाले एरिया से ही रखी है। ये 3.25 फीट चौड़ी एंट्री है। वॉल पे हमने पिंक कलर यूज किया हुआ है। डबल बेड का पलंग डाल के हमने आपको यहाँ दिखाया है। इसके सामने टीवी का पॉइंट है और साइड में हमने जो है एक फर्नीचर का भी पॉइंट आपको देखे बना के दिखाया है। अगर हम इसके साइज की अगर हम बात करते हैं तो 9.25 फुट हमने इसकी चौड़ाई दे रखी है और 9 फुट हमने इसकी लंबाई दे रखी है। इससे भी अटैच हमने एक टॉयलेट अटैच बना के आपको दिखाया, उसको भी दिखाने का हम प्रयास करते हैं कि इसमें हमने जो टॉयलेट अटैच किया है वो टॉयलेट किस तरह से, उसको भी देख लेते हैं। देखिए, इसकी जो टॉयलेट की एंट्री हमने बेड की साइड से ही रखी है, जो कि 2.5 फीट चौड़ी एंट्री है। एंट्री के साथ ही हम अपने कॉमन इससे अटैच टॉयलेट में एंट्री करते हैं। यहाँ आप देख पा रहे हैं यहाँ टॉयलेट को हमने किस तरह से अरेंज किया है। यहाँ अगर हम टॉयलेट के साइज की बात करते हैं तो 7 फुट हमने इसकी लंबाई दे रखी है और 3 फुट हमने इसकी चौड़ाई दे रखी है। यहाँ हमने एक ओपन डक्ट भी दे रखी है जो हमारे मास्टर बेडरूम और हमारे टॉयलेट को प्रॉपर तरीके से वेंटिलेट करता है। ये जो विंडो हमने दे रखी है वो 1.5 फुट चौड़ी विंडो है जो हमारे जो है बेडरूम को प्रॉपर तरीके से वेंटिलेट करती है। अगर इस ओपन डक्ट की अगर हम बात करते हैं तो 2 फुट इसकी चौड़ाई है और 3 फुट हमने इसकी लंबाई दे रखी है। उसके बाद बात करते हैं हमने ओवरऑल प्लानिंग की। ओवरऑल प्लानिंग हमारी देखने में कैसी लग रही है। देखिए, हमने यहाँ पर 2 BHK आपको बना के दिखाया है। इसमें 2 बेडरूम है, एक बेडरूम ये, एक बेडरूम ये है, एक कॉमन अटैच टॉयलेट है, एक कॉमन टॉयलेट है, एक किचन है, एक मंदिर है, 2 डक्ट दे रखी हैं और यहाँ हमने आपको एक स्टेयर केस दे रखी है जो कि हमें फर्स्ट फ्लोर की तरफ ले जाती है। मतलब कह सकते हैं यहाँ पे आप अगर इसको किराए पे देते हैं तो प्रॉपर तरीके से एक फैमिली आराम से इसमें रेस्ट कर सकती है और मन चाहा किराया आप इससे ले सकते हैं। इस पोर्च में भी हम 2 से 3 गाड़ी आराम से रख सकते हैं, इसमें क्या किसी प्रकार की प्रॉब्लम होने वाली नहीं है। अब इसका हमने फ्रंट एलिवेशन किस तरह से बनाया उसको भी देखने का प्रयास करते हैं। चलिए हम फ्रंट एलिवेशन की बात करते हैं। देखिए, हमने यहाँ पे आपको बहुत सुंदर सा फ्रंट एलिवेशन भी बना के दिखाया है, जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हैं। यहाँ पे हमने जो है 2 फ्लोर बना के दिखाए हैं, जिसमें 2 फ्लोर को प्रॉपर तरीके से आप एक फ्लोर को जो है एक रेंट पे और दूसरे फ्लोर को दूसरे रेंट पे भी दे सकते हैं। आप चाहें तो अपने लिए पर्सनल इस फ्लोर को बना सकते हैं। मैं थोड़ा सा नजदीक से आपको दिखाने का प्रयास करता हूँ। देखिए, ऊपर वाले फ्लोर को आप अपने पास रख सकते हैं, नीचे वाले को रेंट पे दे सकते हैं। जैसे आप देख पा रहे हैं, बहुत अच्छा हमने डिजाइन बनाने के प्रयास किया है। यहाँ हमने सीढ़ी वाला जो एरिया है उसमें हमने ग्लास के 2 पैनल लगा के दिखाए, जिससे हम स्टेयर वाले पोर्शन को प्रॉपर तरीके से वेंटिलेट कर सकते हैं। यहाँ हमने आपको एक वुडन पैनल लगाकर ये एक बहुत अच्छा डिजाइन आपको बना के दिखाया। और वॉल पे आप देख पा रहे हैं यहाँ ब्लैक एंड व्हाइट टाइल्स का यूज किया हुआ है और वॉल पे जो कलर दिख रहा है ये हमारा जो है टेक्सचर कलर है और हमने ग्लास की रेलिंग बना के आपको यहाँ पे दिखाया है। उसके बाद बात करते हैं अपने नीचे वाले पॉइंट, थोड़ा नीचे वाला फ्लोर हमारा कैसा रहेगा उसको भी देख लेते हैं। यहाँ हमने आपको एक मैंने एंट्री दे रखी है, इसमें हमने एक डोर लगा के दिखाया जो कि 4.5 फीट चौड़ा डोर है। यहाँ हमने आपको एक नेम प्लेट लगा के दिखाई है जो कि हमारी AKJ house लिखा हुआ है। यहाँ हमने आपको जाली का डिजाइन भी बना के दिखाया जो कि देखने में बहुत सुंदर लग रहा है। यहाँ हमने एक रैंप दे रखा है, 3 सीढ़ियाँ दे रखी है जिससे हम गाड़ी को अंदर ले जा सकते हैं और हम खुद एंटर कर सकते हैं। यहाँ हमने एक छोटा सा गार्डन दिया है जो कि हमारी प्रॉपर्टी से बिल्कुल बाहर है।
यदि आप इस वीडियो का अगर 2D मैप लेना चाहते हैं तो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है, वहां से आप जाके इस वीडियो के 2D मैप को प्रॉपर तरीके से आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके पूरे टोटल हम कंस्ट्रक्शन कॉस्ट की भी बात कर लेते हैं कि हमारे इस पूरे प्लान की जो पूरा बना हुआ है, इसके एक मंजिल के प्लान की जो है कंस्ट्रक्शन कॉस्ट जो है मात्र 5.5 लाख रुपए आने वाली है। 5.5 लाख रुपए में इतना खूबसूरत मकान आप बना के तैयार करके रख सकते हैं। देखिए पूरा मैं प्लान आपको एक बार और दिखा देता हूँ। ये पूरा जो प्लान है इसमें बिना फर्नीचर के अलावा बाकी सारी जो चीजें हैं, मार्बल है, कलर है, फ्लोर है, आपका जो है वॉल्स है, डोर है, विंडो है, ये सारी चीजें आप बना के 5.5 लाख रुपए में इस मकान को प्रॉपर तरीके से तैयार कर पाएंगे। मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।